नमस्कार दोस्तो, वाटसब पे कुछ लोगों ने मुझे पुल्स ओक्सिमेटर के बारे में कुछ इमेजेस पोस्ट की, विडियोस पोस्ट की एं, उसमें दिखा गया है कि जो पुल्स ओक्सिमेटर यह डुबलिकेट है, गलत रीडिंग दे रहा है, तो दोस्तो यह सही बात को मैं आज के वीडियो में आपको डेमॉस्टेट करके बताने वाला हूँ आपका सौगत है डॉक्टर पशांत्मोरे हेल्टीप चानल पर अभी तक आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्सक्राइब कीजे और वीडियो को लाइक कीजे शेयर कीजे अभी ये तीनों मेतल स्मय आपको बताऊंगा दोस्तो ये जो वीडियो है मुझे मेरे एक डॉक्टर मेतर ने फारोड किया है और इसमें देखो कुछ लोग जो है पेन से ये पल्स ऑक्सिमेटर में रिडिंग ले रहे हैं और इस तरह से वो क्लेम कर रहे है कि देखे ये प हराब है विगड़ा हुआ है तो ये यूज करेंगे तो रिडिंग सही देगे नहीं देखे अभी जो पेन की रिडिंग भी है ये दिखा रहा है और हार्ट रेट नब्बे दिखा रहा है और अभी तो एकदम अलग रिडिंग दिखा दी अपका इस पीउटो दिखा दिया 85 वह मतलब pain का और heart rate दिखा दिया 267 तो दोस्तों जो pain है या कोई ऐसी चीज है तो उसका जो है pulse oximeter पहले बाद तो sense करता है नहीं उसको कोई reading देता नहीं है तो जो अच्छी company का pulse oximeter है वो उसकी reading देगा नहीं तो इसकी वज़े से जो pulse oximeter आप लेते हैं वो लेते वक्त बहुत सावधानी रखनी पड़ेगी आपको क्योंकि ये सही है या गलत है ये decide करना बहुत जोरी है नहीं तो घर पे आप pulse oximeter लेंगे है अपको चायना मीड़ पॉस oximeter में reading 95 से 100 के बीच में सेट है हर वर आप चेक करेंगे आपको लगे अच्छा है अच्छा है तो दोस्तों ये 95 से नीची रिड़ता है तो बताता ह ही नहीं है तो इस तरह के pulse oximeter भी आ गए मार्केट में तो इससे हमें बचना चाहिए तो इसको मैं आगे वीडियो में बताओंगा कि कैसे पता करें कि ये pulse oximeter सही या गलत है दोस्तों ये जो दूसरा फिक बेजा है उसमें भी देखिए चारों उंगलियों पे pulse oximeter अलेग देखने को नहीं मिलता है ज्यादा से ज्यादा दो तिन परसिंट का डिफरंस देखने को मिल सकता है इतना डिफरंस देखने को नहीं मिलना चाहिए अगर ये pulse oximeter दिखा रहा है तो ये faulty है डूब्लिकेट दोस्तो ये हमारे सामने pulse oximeter है हम rubber band और pain का इस्तमाल करके पता करेंगे कि ये सही काम कर रहा है या नहीं तो सबसे पहले हम जो हमारा middle finger है राइंड हैंड का middle finger मध्यमा इसमें जो normal oxygen saturation है इसको चेक करेंगे देखिए ये दिखा रहा है 96 और heart rate दिखा रहा है around 88 दोस्तो ये जो reading है हमारी pulse oximeter ने दिखाई है तो अभी pain की reading लेते हैं तो आते है या नहीं दोस्तो जो पहले एक video दिखाया था मैंने आपको शुरू में उसमें जो pain की reading दिखा रहा था तो अगर हम pain की reading लेते हैं इस pulse oximeter में तो देखिए क्या होता है नॉर्मली जो pain की reading नहीं दिखानी चाहिए pulse oximeter ने अगर कोई pulse oximeter दिखाता भी है तो वो गलत reading होगी नॉर्मली जो pulse oximeter का sensor है ये pain को sense नहीं कर पाएगा तो देखिए अभी हम इसको on करने कोशिश कर रहे है तो ये pain से reading नहीं आ पा रही है दोस्तो इसके बाद जो है rubber band का इस्तेमाल करके हम पता कर सकते हैं कि जो pulse oximeter में reading है ये सही या नहीं है क्योंकि कुछ pulse oximeter में reading जो है 95 से 100 के बीच में सेट रहती है और heart rate भी 60 से 100 के बीच में सेट रहता है तो अभी जो ये reading दिखा रहा है मतलब जो spoto 95 है और heart rate 90 है तो अगर कुछ pulse oximeter में reading अलरीडी सेट रहती है तो ये reading इसमें सेट है क्या ये फॉल्टी है क्या मतलब गलत reading तो इसमें सेट नहीं है ये चायना मेड तो नहीं है ये डूब्लिकेट तो नहीं है तो दोस्तों ये पता करने के लिए हम क्या करेंगे एक rubber band लिजे आप और आपका जो index finger है उसको tight उसमें लगा दीजी इससे क्या होगा जो blood है वो आपके index finger से पहुचेगा नहीं अब blood नहीं पहुचेगा तो oxygen नहीं पहुचेगा तो ये लगा के आप फिर इसको pulse oximeter लगा ले इसके बाद pulse oximeter आप लगा लेंगे तो दो चीजे हो सकती है अगर इसने read किया तो oxygen saturation कम दिखाना चाहिए लेकिन ज्या कर रहा है क्योंकि जो rubber band लगा है उंगली में इसकी वैसे जो आगे खुन पहुच नहीं रहा है तो एक दोस्तों बहुत अच्छे टेक्निक है इससे आपको जो घर में pulse oximeter आप इस्तमाल कर रहा है वो सई है या faulty है या duplicate है यह पता चलेगा देखिए इसने जो इसका sensor है इ जल्दी निकाल दीजिए दोस्तों मैंने एक वीडियो के स्टार्ट में जो मुझे वाटसप पे एक picture मिला था कि पाच उंगलियों में जो pulse oximeter की reading है वो पाच उंगलियों में अलग अलग है तो दोस्तों नॉर्बली हम राइट हैंड के जो middle finger है उससे चेक करते हैं लेकिन बाकी उंगलियों में भी चेक करेंगे तो बहुत ज्यादा difference नहीं देखने को मिलना चाहिए ज्यादा ज्यादा दो या तीन प्रतिशत का difference मिलने को होना चाहिए अभी देखिए यह हमने थम में चेक किया तो SPO 295 है अभी हम इसको index finger हमारा इसमें चेक करेंगे इसमें कितन यह होगा pulse oximeter तो यह बहुत अलग-अलग reading दे सकता है एक इसमें दिखाएगा 80 दूसरे इसमें दिखाएगा 90 एक इसमें दिखाएगा 95 तो pulse oximeter सही है या नहीं है यह चेक करना भी बहुत जोरी है क्योंकि COVID-19 में अभी सब लोग घर में अपना oxygen saturation नाप रहे है और आप ज कई में oxygen saturation down होता है तो इसमें पता भी नहीं चलेगा देखिए दोस्तों फिंगर में भी कितना दिखा रहा है SPO2 97 दिखा रहा है 96-97 और heart rate 88 आ रहा है दोस्तों यह जो है हम हर finger में चेक करेंगे thumb, index finger, middle finger, ring finger और little finger इसलिए चेक करके दिखा रहा हूं कि देखिए जो difference है चेक करते हैं तो बहुत ज़्यादा difference नहीं देखने को मिलता है इसमें भी देखिए SPO2 97 परसेंट आ रहा है तो दोस्तों जो pulse oximeter आप जब market से खरीते है तो अच्छे company का खरीते है चायना में duplicate मत ले और जब लेते है तो इसम्पल टेकनिक है इसमें कोई बहुत जमिन आस्मान का पर रगया ब्र इंट इसका मतलब इस इस सही काम नहीं कर रहा है तो चूटी-चूटी चीजों से हम इसको पता कर सकते हैं दोस्तों क्या हो रहा है कि जो duplicate pulse oximeter आ रहे है इससे लोग क्या बोल रहे है कि भाई यह pulse oximeter तो सब duplicate है सब duplicate नहीं है कोई भी description box में देता हूँ ताकि आपको अच्छे कंपणी के जो पुल्स ऑक्सिमिटर है यह मैंने अमेजन से जो है लिंक इसके मैं प्रोवाइड करता हूँ description box में वहाँ से आप खरी सकते हैं नहीं तो आप आपके बाज़े बाज़े में जो मेडिकल स्टोर से वहाँ से भी जो है पल्स ऑक्सिमिटर को खरी सकते हैं दोस्तों जो कोविड-19 का पैंडिमिक फहला है तो घर में अभी पल्स ऑक्सिमिटर होना बहुत ज़रूए दोस्तो रावन्ड जो 86 और हडे 3.9 दोस्तों डीप ब्री गिटर गरिए जो पल्स ऑक्सिमीटर होए उसमें बढ़नी चाहिए क्भी सास लेते हैं तो आपके जो है oxygen बोडी में बढ़ जाता है तो आप इसको कम शिक विख आदो मिनित तक आप डीप ब्रीधिंग करिए तब यह लेकिए दोस्तों यह भी 98 हो गया है तो आप जब सास डिप लेंगे तो यह जरूर बढ़ेगा एक दो तीन चार इतना यह प्रतिशत बढ़ सकता है इससे भी हमें पता चलेगा कि यह सही यह गलत है अगर गलत होगा प्ल्स ऑक्सिमेटर तो आप सास भी डिप लेंगे तो इसके बढ़ेगी नहीं जैसे मैंने डीप सास लेना शुरू किया तो इसका जो बढ़के 98 हो गया तो यह पेकनिक है इससे हम पता कर सकते हैं कि दोस्तों इसको मैं बंद कर देता हूं तो अगर आपको प्ल्स सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है फॉल्टी है डूब्लिगेट है चायना मेड है यह सिंपल्स टेक्निक्स से पता कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तों अगर आपने यह वीडियो यहां तक देखा है तो वीडियो को लाइक और शेर कीजे ताकि मुझे और ऐसे वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता रहे और चानल डॉक्टर मोरेज हिल टिप्स को सब्स्राइब कीजे वीडियो को शेर कीजे और बेल आइकान पर क्लिक करके और पेश सेट करना ना भूले धन्यवाद